नमस्कार दोस्तों, Competition Community elearning platform में आपका स्वागत है। इस si स्पेशल क्लास में मैं अनिकेत देवांगन फिर आपके लिए लेकर आया हूं अर्थव्यवस्था से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नावली। तो, तो चलिए देखते हैं आज की विषय सूची क्या है। तो आज की विषय सूची कुछ इस प्रकार है। आज हम लोग यहाँ पर अर्थव्यवस्था में मौद्रिक नीति और उससे संबंधित कुछ यहाँ पर प्रश्न, प्रश्नों पर चर्चा करेंगे। तो ये जो पोर्शन है काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, और यहाँ से भी अक्सर यहाँ पर हर ऑल्टरनेट पेपर में यहाँ पर से क्वेश्चन यहाँ पर अपने को देखने के लिए मिलते हैं। तो देखते हैं आज के टॉपिक में हम लोग क्या-क्या कवर करने यहाँ पर जा रहे हैं। तो सबसे पहले आज हम लोग यहाँ पर देखेंगे कि मौद्रिक नीतियाँ क्या होती है, मौद्रिक नीति से क्या समझते हैं, मौद्रिक नीति के क्या प्रभाव होते हैं और उनका क्रियान्वयन कैसे यहाँ पर किया जाता है, और ये मौद्रिक प्रबंधन संबंधी जितने भी कार्य यहाँ पर आरबीआई यहाँ पर करता है तो उसकी बात हम लोग यहाँ पर करेंगे। तो हम लोग यहाँ पर मॉनेटरी पॉलिसी या जिसको हम लोग यहाँ पर क्या बोल रहे हैं, मौद्रिक नीति। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर मौद्रिक नीति या नीति शब्दों को यहाँ पर समझते हुए चलते हैं। नीति मतलब क्या होता है? नीति मतलब कुछ विशेष लक्ष्य को प्राप्त करने अपनाए गए तरीके क्या कहलाते हैं, यहाँ पर नीतियाँ कहलाती हैं। यहाँ पे इस नीति के साथ में यहाँ पर क्या जुड़ा हुआ है, मौद्रिक। दैट मीन्स यहाँ पर जो नीतियाँ अपनाई जाएगी वो मुद्रा को या मनी को एक पर्टिकुलर लेवल तक, ठीक है दोस्तों, एक पर्टिकुलर लेवल तक बनाए रखने के लिए यहाँ पर ये नीतियाँ अपनाई जाएंगी। क्योंकि हम क्या देखें जस्ट इसके पिछले चैप्टर में कि अगर मनी सप्लाई बढ़ गया तो इन्फ्लेशन का रूप लेगा, अगर मनी सप्लाई कम हो गया तो डिफ्लेशन का रूप वो ले लेगा। और दोनों भी, दोनों सिचुएशन, दोनों सच सिचुएशन किसी भी अर्थव्यवस्था के लिए अच्छा नहीं माना जाता है। तो दैट मीन्स पूरे देश भर में आय, व्यय, रोजगार, गरीबी, ये सब की एक सामान्य स्थिति बने रहे, इसकी स्थिति यहाँ पर क्या होते जाए, सुधरते जाए, इसके लिए देश की जो उच्च संस्था है जिसे हम आरबीआई के नाम से यहाँ पर जानते हैं, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, ये भारत में मॉनेटरी पॉलिसी का क्या करते हैं, यहाँ पर संचालन करती है। तो मुद्रा की एक तय मात्रा को या मुद्रा को एक तय मात्रा तक बनाए रखने के लिए जो पॉलिसी हम लोग यहाँ पर या जो पॉलिसी आरबीआई यहाँ पर अप्लाई करती है देश में, उस पॉलिसी को हम लोग क्या बोलते हैं यहाँ पर, मॉनेटरी पॉलिसी। तो चलिए हम लोग देखते हैं कि मॉनेटरी पॉलिसी में पहला क्वेश्चन क्या है यहाँ पर। तो हम लोग यहाँ पे, यहाँ पे आते हैं पहला क्वेश्चन में, वो है मौद्रिक नीति का निर्माण भारत में कौन करता है। तो जैसे कि अभी मैंने बताया कि किसी भी देश में मौद्रिक नीति का संचालन उस देश का कोई एक सर्वोच्च संस्था यहाँ पर करता है, और भारत में वो जो सर्वोच्च संस्था है जो कि भारत में मॉनेटरी पॉलिसी या मौद्रिक नीति का संचालन करता है वो है आरबीआई, या जिसे हम कहते हैं रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। तो ध्यान में रखना, भारत में मौद्रिक नीति का संचालन कौन करता है यहाँ पर, आरबीआई करता है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं, और अगला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार है। दूसरा क्वेश्चन जो है वो है इनमें से क्या मौद्रिक नीति का भाग यहाँ पर नहीं है? तो जैसे कि मैंने यहाँ पर क्या बोला कि मुद्रा को एक तय मात्रा तक बनाए रखने के लिए जिस पॉलिसी का हम लोग यहाँ पर इस्तेमाल करते हैं, उस पॉलिसी को हमने क्या बोला यहाँ पर? मॉनेटरी पॉलिसी। तो ये पॉलिसी लाता कौन है यहाँ पर? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया अपने डिफरेंट डिफरेंट टूल के माध्यम से मनी को एक पर्टिकुलर लेवल तक मार्केट में बनाए रखने का क्या करता है यहाँ पर? कोशिश करता है। तो वो डिफरेंट टूल जो है वो दो प्रकार के होते हैं। एक तो सबसे पहले हम लोग क्या बोल रहे हैं यहाँ पर? क्वांटिटेटिव टूल, या जिसको हम लोग यहाँ पर क्या बोलते हैं? मात्रात्मक उपाय। वह उपाय जिससे मुद्रा की मात्रा में क्या हो? परिवर्तन हो, या वह उपाय जो आरबीआई के द्वारा लाए गए हैं और उस उपाय को करने के दौरान यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं कि मुद्रा की या मनी की क्वांटिटी में क्या है यहाँ पर चेंजेस आए। उस उपाय को हम लोग यहाँ पर बोलते हैं क्वांटिटेटिव टूल या मात्रात्मक उपाय, और जिसके अंतर्गत में डिफरेंट डिफरेंट रेट को रखा गया है। जैसे हम लोग क्या देख, देख रहे हैं, बैंक रेट हो गया, रेपो रेट या repurchase option rate, reverse repo rate, ठीक है, या हम लोग बोल रहे हैं यहाँ पर S L R, statutory liquidity ratio, ठीक है, या हम लोग बोलते हैं यहाँ पर सी आर आर, या हम लोग क्या देखते हैं ओपन मार्केट ऑपरेशन। ये सभी यहाँ पर क्वांटिटेटिव यहाँ पर टूल हैं जिसके थ्रू मार्केट में मनी सप्लाई को आरबीआई जो है एक पर्टिकुलर लेवल तक यहाँ पर मेंटेन करने का क्या करता है, यहाँ पर काम करता है। ठीक है दोस्तों, तो इनमें से क्या मौद्रिक नीति का भाग यहाँ पर नहीं है? तो देख रहे हैं जैसे रेपो रेट, बिल्कुल हम लोग क्या देख रहे हैं रेपो रेट की हम लोग यहाँ पर अगर बात करते हैं तो रेपो रेट यहाँ पर मॉनेटरी पॉलिसी का ही यहाँ पर क्या है, भाग है। सांविधिक तरलता अनुपात या इसी को हम लोग क्या बोल रहे हैं, स्टेचुरी लिक्विडिटी रेशियो, ये भी मॉनेटरी पॉलिसी का यहाँ पर क्या है, भाग है। जबकि हम यहाँ पर क्या पढ़ रहे हैं, सार्वजनिक आय, या जिसको हम लोग क्या बोल रहे हैं यहाँ पर पब्लिक इनकम। ध्यान में रखना दोस्तों, ये जो पब्लिक इनकम है वो राजकोषीय नीति या फिस्कल पॉलिसी का क्या होता है यहाँ पर पार्ट होता है। तो जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है, हम लोग क्या देख रहे हैं, अपने आय व्यय संबंधी, ऋण संबंधी जो नीतियां यहाँ पर लाती हैं उसको हम लोग क्या बोलते हैं यहाँ पर राजकोषीय नीति, जो कि हम आगे के चैप्टर में पढ़ेंगे। तो ये जो सार्वजनिक आय है यहाँ पर, ये राजकोषीय नीति का भाग है, ना कि यहाँ पर मौद्रिक नीति का। तो इस प्रकार हम लोग क्या देख रहे हैं, इस पे से ऑप्शन सी क्या होगा यहाँ पर करेक्ट होगा, क्योंकि क्वेश्चन क्या पूछा है, इनमें से क्या मौद्रिक नीति का भाग नहीं है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। कुछ अगला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार है, मौद्रिक नीति है, पहला राजकोषीय नीति के विपरीत, दूसरा राजकोषीय नीति का पूरक, तीसरा मंदी के दौरान अधिक प्रभावी, चौथा प्रभावी मांग को नियंत्रित करने हेतु प्रत्यक्ष उपाय। तो हम क्या देख रहे हैं कि इन नीतियों के माध्यम से जो मार्केट में मनी सप्लाई को कम या ज़्यादा किया जाता है, किसके द्वारा, आरबीआई के द्वारा। और इस मनी सप्लाई को जैसे हम लोग क्या देख रहे हैं कि मनी सप्लाई को अगर आरबीआई चाहता है कि मार्केट में मनी सप्लाई यहाँ पर बढ़े, तो मनी सप्लाई जैसे बढ़ेगा, हम क्या देख रहे हैं, लोगों के पास में पैसा ज़्यादा पहुंचेगा, और जब लोगों के पास में पैसा ज़्यादा होगा तो डिमांड क्या होगा यहाँ पर, बढ़ेगा, है कि नहीं दोस्तों? वही हम लोग क्या देख रहे हैं, अगर आरबीआई चाहता है कि मार्केट में मनी सप्लाई क्या हो यहाँ पर कम हो, दैट मीन्स आरबीआई चाहता है कि मनी सप्लाई कम हो, क्योंकि लोगों के पास में पैसे क्या हो गए हैं यहाँ पर ऑलरेडी पहले से ज़्यादा हैं, और जिसके स-, जिसके कारण हम लोग क्या देख रहे हैं कि महंगाई क्या होती जा रही है यहाँ पर बढ़ते जा रही है। तो आरबीआई चाहता है कि मनी सप्लाई कम हो, और मनी सप्लाई कम होगा, जैसे जैसे कम होगा लोगों के पास में, अ, पैसे जो हैं वो कम बचते जाएंगे, और हम लोग क्या देखते जा रहे हैं यहाँ पर डिमांड क्या होते जाएगा यहाँ पर कम होते जाएगा। तो हम क्या देख रहे हैं, मौद्रिक नीति किससे रिलेटेड है, ये प्रभावी मांग को यहाँ पर नियंत्रित करने हेतु जो प्रत्यक्ष यहाँ पर उपाय अपनाए गए हैं उससे रिलेटेड कौन है अपना यहाँ पर मौद्रिक नीति। क्लियर है दोस्तों? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर यहाँ पर आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, बैंकों को अपने रोकड़ शेष और कुल परिसंपत्ति के मध्य एक निश्चित अनुपात यहाँ पर रखना पड़ता है, ठीक है, इसे कहते हैं। तो हम लोग क्या देख रहे हैं कि बैंकों को अपनी कुल संपत्ति, बैंकों की संपत्ति क्या होती है, जो ग्राहकों के द्वारा ही यहाँ पर क्या की जाती है, यहाँ पर जमा की जाती है। जैसे सपोज करो हम लोग क्या देख रहे हैं कि 100 ग्राहक है, 100 लोगों ने यहाँ पर मिलकर, 100 पर्सन ने मिलकर 100 करोड़ रुपए यहाँ पर जमा किया है। तो कहने का मतलब हम लोग क्या देख रहे हैं कि ये जो जमा है, ठीक है, यही किसकी संपत्ति है, बैंक की संपत्ति, यही किसकी संपत्ति है, यहाँ पर लोगों की संपत्ति है। तो मैंने क्या बोला कि बैंकों को अपने रोकड़ शेष मतलब कैश जो भी वहाँ पर बचा हुआ है और कुल संपत्ति के मध्य एक निश्चित भाग या निश्चित अनुपात यहाँ पर रखना पड़ता है, इसे क्या कहते हैं। तो हम लोग क्या देख रहे हैं कि जो भी यहाँ पर जमा यहाँ पर राशि है, चाहे वो कैश के फॉर्म में हो, चाहे वो फिक्स्ड डिपॉजिट के फॉर्म में हो, चाहे किसी भी फॉर्म में बैंकों के पास जो भी यहाँ पर पैसा यहाँ पर जमा हुआ है, इसे हम बोलते हैं N D T L, that is net demand time liability, net demand time liability या कुल मांग व सावधि जमा। तो बैंकों को हमेशा यहाँ पर जनता की आवश्यकता को पूरा करने के लिए, क्योंकि हम लोग क्या देख रहे हैं कि जैसे ही यहाँ पर लोग यहाँ पर बैंकों के पास में यहाँ पर पैसा जमा करते हैं, भाई बैंकों के पास में अगर पैसा जमा किए हैं तो बैंक लायबल होते हैं आपको क्या चुकाने के लिए, इंटरेस्ट चुकाने के लिए। तो दैट मीन्स फ्री में आपको कोई तो इंटरेस्ट देगा नहीं। दैट मीन्स अगर बैंकों के पास में कोई भी पैसा आ रहा है तो तुरंत वो किसी तीसरे व्यक्ति की यहाँ पर खोज कर लेते हैं, है ना, जिनको ऋण की आवश्यकता पड़ती है, और उनको वो क्या दे देते हैं, ऋण प्रोवाइड कर देते हैं, और उनसे हायर रेट पर वो चार्ज वसूलते हैं, और आपको यहाँ पर नाम मात्र का यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं, इंटरेस्ट आपको यहाँ पर पे किया जाता है। तो कहने का मतलब बैंक के पास में जैसे ही कुछ भी यहाँ पर मनी आता है वो तुरंत उस मनी को यहाँ पर लोगों को यहाँ पर, आ, ऋण में दे देते हैं और वहाँ से इंटरेस्ट गेन करने की यहाँ पर क्या करते हैं, कोशिश करते हैं। क्योंकि कमर्शियल बैंक, आ, भाई प्रॉफिट, आ, मोटिव ही होते हैं, भाई वाणिज्यिक बैंकों का निर्माण ही इसीलिए किया यहाँ पर गया है। तो हम लोग क्या देख रहे हैं कि अगर सपोज कैसा हो कि आपने यहाँ पर पैसा जमा किया ठीक है कि नहीं? और बैंकों ने उस पैसे को पूरा यहाँ पर लोन में बांट दिया और कल के डेट में आप अपना पैसा वहाँ पर डिमांड करने के लिए गए और बैंक ने क्या बोला यहाँ पर कि आपका पैसा किसी दूसरे को यहाँ पर ऋण के तौर पे दे दिया गया है, अभी वर्तमान में मैं आपका पैसा चुका पाने पे नाकाम हूँ। तो क्या ये सही होगा क्या दोस्तों? नहीं होगा। तो कहने का मतलब हम लोग क्या देख रहे हैं कि आरबीआई एक गाइडलाइन यहाँ पर निर्धारित किया किया है कि बैंकों को अपनी कुल मांग व सावधि जमा का या कुल रोकड़ शेष और कुल परिसंपत्ति का एक भाग हमेशा अपने पास में अपने पास में लिक्विड के फॉर्म में रखना यहाँ पर जरूरी होगा या तरल रूप में यहाँ पर रखना जरा जरूरी होगा। तरल, देखो मुद्रा की तरलता या तो कम होती है या तो ज़्यादा, ठीक है कि नहीं दोस्तों? देखो मुद्रा की तरलता जितनी ज़्यादा होगी, कहने का मतलब मैं उतना जल्दी उसको कैश में क्या कर पाऊंगा, यहाँ पर कन्वर्ट कर पाऊंगा। तो हम क्या देख रहे हैं, कोई सामान खरीदने के लिए यहाँ पर कैश की ज़रूरत पड़ रही है, दैट मीन्स उसकी लिक्विडिटी यहाँ पर क्या होती है सबसे ज़्यादा। अगर मेरे वॉलेट पे यहाँ पर कैश पड़ा हुआ है दैट मीन्स उसकी लिक्विडिटी क्या है यहाँ पर ज़्यादा। लेकिन अगर एटीएम या मेरे सेविंग अकाउंट में यहाँ पर आ, पैसा यहाँ पर रखा हुआ है तो उस सेविंग अकाउंट में यहाँ पर भाई उस पैसे को यूज़ करने के लिए मुझको एटीएम स्वाइप करने की ज़रूरत पड़ेगी पड़ेगी कि नहीं? या फिर एटीएम के बाहर मैं जाकर लाइन लगाऊंगा मैं और वहां से पैसा निकालूंगा, तब उस पैसे को यहाँ पर देकर मैं सामान क्या कर पाऊंगा, खरीद पाऊंगा। दैट मीन्स उस पैसे को उपयोग करने के लिए मुझको कुछ टाइम यहाँ पर स्पेंड करना पड़ा, दैट मीन्स उसकी लिक्विडिटी थोड़ी सी क्या हुई यहाँ पर कम हुई। तो हम क्या देख रहे हैं कि लिक्विडिटी दैट मीन्स तरल मुद्रा में क्या क्या आएगा, कैश हो गया, गोल्ड हो गया, बॉन्ड हो गया, सिक्योरिटी हो गया, ये डिफरेंट डिफरेंट टाइप के हम लोग क्या देख रहे हैं यहाँ पर, ये सारा जितना भी हम लोग क्या देख रहे हैं एक असेट है, उसको हम लोग क्या बोल रहे हैं यहाँ पर लिक्विड मनी। तो मनी की लिक्विडिटी कम होती है या तो ज़्यादा, ज़्यादा कहने का मतलब मैं तुरंत उसको यहाँ पर देकर वस्तु क्या कर सकता हूँ, मैं यहाँ पर खरीद सकता हूँ। तो दैट मीन्स हम लोग क्या देख रहे हैं कि बैंकों को अपने कुल संपत्ति का एक भाग अपने पास जनता की आवश्यकता की पूर्ति के लिए या जनता के मांग को पूरा करने के लिए हमेशा अपने पास यहाँ पर रखना पड़ता है और उसको हम लोग यहाँ पर बोलते हैं S L R, that is statutory liquidity ratio. तो ऑप्शन क्या होगा, बी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर यहाँ पर आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है रेपो रेट विचारणीय होता है। तो जैसे कि मैंने यहाँ पर बताया कि मॉनेटरी पॉलिसी के जो क्वांटिटेटिव टूल है, उस क्वांटिटेटिव टूल में हम क्या देखे थे, bank rate, repo rate, reverse repo rate, C R R, S L R, O P O, M S F, ये सब किसके पार्ट है यहाँ पर, मॉनेटरी पॉलिसी के पार्ट है। मॉनेटरी पॉलिसी के क्वांटिटेटिव टूल्स के अंतर्गत में इनको यहाँ पर गिने जाते हैं। तो रेपो रेट विचारणीय होता है किसके अंतर्गत में, सीधी सी बात है मौद्रिक नीति के अंतर्गत में। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित उपायों पर विचार करें जिन्हें आरबीआई अर्थव्यवस्था में मुद्रास्फीति को नियंत्रित करने के लिए यहाँ पर प्रयोग में लाता है। तो यहाँ पर आरबीआई जो है, जैसे कि मैंने यहाँ पर क्या बोला था, यहाँ पर आरबीआई जो है मॉनेटरी पॉलिसी को क्या करता है यहाँ पर, रेगुलेट करता है। इन्फ्लेशन को कंट्रोल करना, तो सबसे पहले इन्फ्लेशन कंट्रोल अपने को यहाँ पर करना है। और इन्फ्लेशन होता क्या है यहाँ पर, मनी सप्लाई के बढ़ने के कारण होता है। तो मनी सप्लाई के बढ़ने के कारण यहाँ पर इन्फ्लेशन जैसी सिचुएशन क्या होती है यहाँ पर क्रिएट होती है। तो कहने का मतलब यहाँ पर क्या बोला जा रहा है कि आरबीआई अर्थव्यवस्था में मुद्रास्फीति को नियंत्रित करना है। तो यहाँ पर इन्फ्लेशन कैसे नियंत्रित होगा, मनी सप्लाई क्या कर दो, कम कर दो। तो मनी सप्लाई कैसे कम करेंगे, तो मैंने याद होगा एक हायरार्की आप लोग को बताया था यहाँ पर, आरबीआई, कमर्शियल बैंक और यहाँ पर कस्टमर के बीच में। तो मैंने यहाँ पर क्या बोला कि भाई मनी सप्लाई कम करना है, दैट मीन्स अभी मार्केट में मनी सप्लाई यहाँ पर क्या था, ज़्यादा था। लोग, लोगों के पास में पैसा ज़्यादा था तो डिमांड ज़्यादा कर रहे थे, जिसके कारण प्राइस क्या होते जा रहा था, बढ़ते जा रहा था। तो कहने का मतलब लोगों के पास में पैसे को क्या कर दो, कम कर दो। कैसे कम करेंगे, जो आरबीआई है वो रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या कर देगा यहाँ पर, इंक्रीज कर देगा। दैट मीन्स जो हम लोग क्या देख रहे हैं कि आरबीआई जो अपने डिफरेंट डिफरेंट टूल है जिससे वो कमर्शियल बैंकों को यहाँ पर ऋण देता है, उसके दर को क्या कर देगा, ऋण देने के दर को क्या कर देगा, वो बढ़ा देगा। दैट मीन्स वो bank rate, repo rate, reverse repo rate को क्या कर दिया यहाँ पर, कम ज़्यादा कर दिया। तो जिससे हम लोग क्या देख रहे हैं यहाँ पर कि भाई पहले चार परसेंट था, अगर पाँच परसेंट कर दिया, तो कमर्शियल बैंक पहले चार परसेंट यहाँ पर अगर इनको यहाँ पर ब्याज चुका रहे थे तो वो कस्टमर से लगभग छः परसेंट के आसपास वसूल रहे होंगे, है कि नहीं? क्योंकि कस्टमर कहाँ से उधारी लिया है, कमर्शियल बैंक से। कमर्शियल बैंक कहाँ से उधारी लिया है, आरबीआई। तो पहले मैंने क्या बोला, रेपो रेट कितना था, सपोज करो चार। तो मैंने क्या बोला कि चार परसेंट जब कमर्शियल बैंक दे रहे हैं तो वो हमसे चार परसेंट तो वसूलेंगे नहीं, एक दो परसेंट ज़्यादा ही वसूलेंगे। सपोज करो कि छः परसेंट वो हमसे क्या कर रहे हैं यहाँ पर वसूल रहे हैं, है कि नहीं? तो कहने का मतलब हम लोग क्या देख रहे हैं कि सपोज करो इन्फ्लेशन बढ़ा है, मनी सप्लाई यहाँ पर बढ़ी है, तो कम कैसे करना चाहिए? मैंने क्या बोला, याद करो वो लक्ष्मी माता वाली फोटो, पैसे को वापस कहाँ लेना है यहाँ पर, आरबीआई को। तो ध्यान में रखना, हम क्या देख रहे हैं कि आरबीआई लक्ष्मी माता के जैसे है, तो जब वो हाथ ऐसे की हैं और धन नीचे से ऊपर की ओर आ रहा है तो इन्फ्लेशन क्या होता है, धन का भंडार क्या होता है, नीचे में कम होता है। तो इन्फ्लेशन में क्या आएगी, कमी आएगी। तो कहने का मतलब आरबीआई तक हम लोग को यहाँ पर पैसा पहुंचाना पड़ेगा। तो आरबीआई कैसे यहाँ पर अपने पास में पैसे को मंगवाएगा, वो रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या कर देगा, बढ़ा देगा। तो पहले चार था, पाँच कर दिया, पाँच परसेंट कर दिया, तो कमर्शियल बैंकों को ज़्यादा जब यहाँ पर लोन चुकाना पड़ रहा है तो वो नीचे भी रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या कर देंगे, यहाँ पर बढ़ा देंगे। तो कस्टमर भी ज़्यादा पैसा किसको चुकाएंगे, कमर्शियल बैंक को, और धीरे धीरे मनी सप्लाई यहाँ पर मार्केट में नीचे में क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, और ये सिचुएशन क्या हो जाएगा, बैलेंस हो जाएगा। तो ध्यान में रखिएगा, निम्नलिखित उपायों का पर विचार करें जिन्हें आरबीआई अर्थव्यवस्था में मुद्रास्फीति नियंत्रित करने के लिए प्रयोग में लाता है। तो हम लोग क्या देख रहे हैं, बैंक दर में वृद्धि कर देगा, बिल्कुल बैंक दर में जैसे ही वृद्धि होगा हम लोग क्या देख रहे हैं, बैंकों को, कमर्शियल बैंकों को ज़्यादा यहाँ पर इंटरेस्ट चुकाना पड़ेगा कि इनको यहाँ पर भाई आरबीआई को। नेक्स्ट, नगद आरक्षित अनुपात में वृद्धि, या जिसको हम लोग क्या बोल रहे हैं, कैश रिजर्व रेशियो। अगर कैश रिजर्व रेशियो हम लोग यहाँ पर बढ़ा देंगे तो बिल्कुल हम लोग यहाँ पर क्या देख रहे हैं कि सीआरआर बढ़ने से कमर्शियल बैंक और भी ज़्यादा यहाँ पर डिपॉजिट, कैश डिपॉजिट किसके पास में करेंगे, यहाँ पर आरबीआई के पास में करने लगेंगे यहाँ पर। तो दैट मीन्स दूसरा भी ऑप्शन यहाँ पर क्या है कि मुद्रा स्फीति को नियंत्रित करने के लिए यहाँ पर प्रयोग में लाया जा सकता है कि सीआरआर की वैल्यू को क्या कर दो, कैश रिजर्व रेशियो को क्या कर दो, बढ़ा दो। तो कैश रिजर्व रेशियो क्या होता है, बैंकों को अपनी कुल मांग व सावधि जमा, दैट मीन्स एनडीटीएल जो हम लोग पिछले प्रश्न में देखे थे, कुल एनडीटीएल का एक भाग जनता की आवश्यकता के लिए जब यहाँ पर रखना पड़ता है उसको एसएलआर बोलते हैं। लेकिन बैंकों को अपने कुल मांग व सावधि जमा का एक भाग कैश के रूप में आरबीआई के पास में भी रखना होता है, और वो जो कैश के रूप में आरबीआई के पास में हम लोग जो यहाँ पर पैसा रखे हैं उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, उस रेशियो को हम लोग क्या बोलते हैं जिस रेशियो में वो पैसा रखा जाता है, C R R, that is cash reserve ratio. तो हम यहाँ पर देखते हैं कि भाई सीआरआर में अगर वृद्धि कर देंगे तो हम लोग क्या देख रहे हैं, बैंकों को ज़्यादा पैसा किसके पास में रखना पड़ेगा, आरबीआई के पास में रखना पड़ेगा। दैट मीन्स सिचुएशन कैसा हो जाएगा, नॉर्मल। फिर हम लोग क्या देख रहे हैं कि एसएलआर अनुपात में यहाँ पर क्या कर दो, वृद्धि कर दो। तो एसएलआर अनुपात में वृद्धि करने से यहाँ पर आरबीआई के पास में पैसा नहीं पहुंच रहा है, क्लियर है कि नहीं? तो दैट मीन्स हम लोग क्या देख रहे हैं, थर्ड ऑप्शन यहाँ पर क्या हो रहा है, गलत हो रहा है, क्योंकि एसएलआर का पैसा बैंक अपने पास में स्वयं रखते हैं, लिक्विड फॉर्म में रखते हैं। फोर्थ हम लोग क्या देख रहे हैं, सरकारी प्रतिभूति का यहाँ पर क्रय करो, ठीक है ना। तो सरकारी प्रतिभूति का अगर हम लोग यहाँ पर क्रय करेंगे, दैट मीन सरकारी प्रतिभूति का क्रय कहाँ से हम लोग कर रहे हैं, यहाँ पर जनता के पास से यहाँ पर कर रहे हैं। तो जनता के पास से अगर सरकारी प्रतिभूति वापस खरीदी जाएगी तो जनता को कैश देना भी तो पड़ेगा, दैट मीन ये मनी सप्लाई को और भी क्या कर देगा, बढ़ा देगा। तो कहने का मतलब ऑप्शन चार भी क्या होगा यहाँ पर, गलत। तो करेक्ट ऑप्शन क्या होंगे, one and two, that means हम लोग क्या देख रहे हैं, ऑप्शन ए केवल एक और दो। क्लियर है दोस्तों? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर यहाँ पर आगे बढ़ते हैं। यदि आरबीआई प्रसारवादी मौद्रिक नीति का, प्रसारवादी मौद्रिक नीति का अनुसरण करने का निर्णय लेता है, प्रसारवादी मौद्रिक नीति किसको बोल रहे हैं, या जिसको हम लोग चीप मनी पॉलिसी यहाँ पर बोलते हैं, चीप मनी पॉलिसी या प्रसारवादी, दैट मीन्स आरबीआई ये चाहता है कि प्रसारवादी मौद्रिक नीति कहने का मतलब अब मुद्रा का क्या किया जाए, यहाँ पर प्रसार किया जाए, दैट मीन्स मनी सप्लाई क्या किया जाए, इंक्रीज किया जाए, क्योंकि लोगों के पास में पैसे क्या हैं, ग्राउंड में कम है। इस नीति को हम लोग आ, क्या बोले, प्रसारवादी नीति बोले या चीप मनी क्यों बोल रहे हैं यहाँ पर। यहाँ पर जो आरबीआई है, मुद्रा की मात्रा अब जब मार्केट में बढ़ाना है तो लोन का रेट क्या कर देगा, रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या कर देगा, कम कर देगा, और लोग ज़्यादा से ज़्यादा लोन लेने के लिए कहाँ पर पहुँचेंगे, आरबीआई के पास में। मतलब लोग तो कहाँ पहुँचेंगे, कमर्शियल बैंकों के पास में। कमर्शियल बैंक किसके पास में जाएंगे, आरबीआई के पास में जाएंगे। तो कहने का मतलब हम क्या देख रहे हैं यहाँ पर कि इस पॉलिसी को हम लोग क्या बोलते हैं, चीप मनी पॉलिसी बोलते हैं। जब सस्ते में यहाँ पर लोगों को यहाँ पर क्या प्रोवाइड किया जाए, लोन प्रोवाइड किया जाए। और ये क्यों किया जाता है, मनी सप्लाई को बढ़ाने के लिए किया जाता है। ठीक है, तो यदि आरबीआई प्रसारवादी मौद्रिक नीति का अनुसरण करने का निर्णय लेता है तो वह निम्नलिखित में से क्या नहीं करेगा। यहाँ पर क्या क्वेश्चन पूछा जाता है, क्या नहीं करेगा। तो ध्यान में रखना, प्रसारवादी मौद्रिक नीति दैट मीन्स हम लोग क्या देख रहे हैं, मनी सप्लाई क्या करना है आपको यहाँ पर इंक्रीज करना है। क्या करना है, मनी सप्लाई इंक्रीज करना है। तो हम लोग क्या देख रहे हैं, मनी सप्लाई इंक्रीज होगा करना है तो क्या नहीं करना चाहिए, तो वैधानिक तरलता अनुपात को घटाकर उसे अनुकूलित करना। तो हम लोग क्या देख रहे हैं, वैधानिक तरलता अनुपात की यहाँ पर बात की जा रही है को घटाकर उसे अनुकूलित करना। तो हम लोग क्या देख सकते हैं कि भाई सीधी सी बात है, वैधानिक तरलता अनुपात अगर यहाँ पर आ, घटेगा, ठीक है, तो हम लोग क्या देख रहे हैं, बैंकों के पास में लोन देने की शक्ति और भी क्या होगी यहाँ पर इंक्रीज हो जाएगी। तो करेक्ट है, बोल सकते हैं हम लोग, ठीक है कि नहीं। तो हम लोग क्या देख रहे हैं कि भाई अगर मनी सप्लाई अगर बढ़ाना है तो इसको क्या कर दो यहाँ पर कम कर दो, ठीक है कि नहीं। नेक्स्ट आते हैं, सीमांत स्थायी सुविधा दर को क्या कर दो यहाँ पर बढ़ा दो। तो सीमांत स्थायी सुविधा अगर दर को बढ़ा देंगे तो ये दर के बढ़ने पर हम लोग क्या देख रहे हैं कि भाई जो कमर्शियल बैंक है उनकी लोन देने की शक्ति क्या हो जाएगी यहाँ पर कम हो जाएगी। तो कहने का मतलब हम लोग क्या देख रहे हैं यहाँ पर कि अगर आ, मनी सप्लाई को यहाँ पर बढ़ाना है, ठीक है कि नहीं, तो इसको यहाँ पर दर को बढ़ाना नहीं है, दर को क्या करना चाहिए यहाँ पर कम करना चाहिए। थर्ड यहाँ पर स्टेटमेंट क्या बोला है यहाँ पर कि बैंक दर को घटाना तथा रेपो दर को भी यहाँ पर घटाना। बिल्कुल हम लोग क्या देख रहे हैं, बैंक दर बैंक रेट यहाँ पर आ, कम हो रहा है, अगर रेपो रेट भी यहाँ पर कम हो रहा है तो कमर्शियल बैंक भी रेट ऑफ इंटरेस्ट ग्राहकों के लिए क्या करेंगे यहाँ पर कम करेंगे। तो हम क्या देख रहे हैं कि मनी सप्लाई को अगर इंक्रीज करना है तो ये दो काम यहाँ पर करने चाहिए, लेकिन क्वेश्चन क्या पूछा है, क्या नहीं करेगा। तो क्या नहीं करेगा, सीमांत स्थायी सुविधा दर को ये नहीं बढ़ाएगा, ठीक है कि नहीं दोस्तों। तो हम लोग क्या देख रहे हैं, केवल ऑप्शन यहाँ पर क्या होगा या स्टेटमेंट टू क्या होगा यहाँ पर करेक्ट होगा, तो ऑप्शन बी क्या है यहाँ पर करेक्ट है, ध्यान में रखना। तो आरबीआई चीप मनी पॉलिसी या प्रसारवादी मौद्रिक नीति अनुसरण जब करती है तो सीमांत स्थायी सुविधा दर को बढ़ाती नहीं है, इसको क्या करती है, कम करती है। चलिए अगले प्रश्न की ओर आगे बढ़ते हैं। अल्पकाल में भारतीय रिजर्व बैंक जिस ब्याज दर पर व्यापारिक बैंकों को उधार देता है तो उसे कहा जाता है। तो अल्पकाल के लिए अगर यहाँ पर आरबीआई अगर कमर्शियल बैंकों को लोन दे रहा है, ठीक है, तो उस रेट को कहा जाता है यहाँ पर रेपो रेट। तो रेपो रेट वो रेट ऑफ इंटरेस्ट है जिस पर कमर्शियल बैंक अपने शॉर्ट टर्म की नीड को पूरा करने के लिए, मैंने क्या बोला, कमर्शियल बैंक अपने शॉर्ट टर्म के मनी के नीड को पूरा करने के लिए, short term that means zero day, seven day, fourteen day, ऐसे दिवसीय ऋणों को यहाँ पर, ठीक है, प्राप्त करने के लिए अपनी मुद्रा की अल्प आवश्यकता की पूर्ति के लिए जिस रेट ऑफ इंटरेस्ट पर आरबीआई से क्या लेते हैं, वो ऋण लेते हैं। ठीक है, तो जिस रेट पर लेते हैं उसको हम लोग क्या बोल रहे हैं यहाँ पर, रेपो रेट। और इस रेट के थ्रू यहाँ पर लोन लेने के लिए कमर्शियल बैंकों को यहाँ पर एक संपत्ति यहाँ पर कोलेट्रल के रूप में यहाँ पर गिरवी रखनी पड़ती है। ठीक है दोस्तों, तो ध्यान में रखना कि कमर्शियल बैंकों को जब यहाँ पर रेपो रेट के थ्रू यहाँ पर लोन लेना है तो एक कोलेट्रल आरबीआई के पास में यहाँ पर रखना पड़ेगा, और जिस भी ड्यूरेशन के लिए उसने यहाँ पर ये लोन लिया है उस ड्यूरेशन के कंप्लीट होने होने पर इस कोलेट्रल को वापस से खरीदना पड़ेगा, किसके पास से, यहाँ पर कैश देकर आरबीआई के पास से। तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं यहाँ पर, रेपो रेट। तो अल्पकाल में भारतीय रिजर्व बैंक जिस ब्याज दर पर व्यापारिक बैंकों को उधार देता है उसे हम क्या कहते हैं यहाँ पर, क्या कहते हैं, रेपो दर कहते हैं। क्लियर है दोस्तों? चलिए अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। वह दर जिस पर बैंक रिजर्व बैंक को उधार देते हैं जाने जाती है। तो हम क्या देख रहे हैं यहाँ पर, कमर्शियल बैंक अब किसको यहाँ पर लोन दे रहे हैं भाई, किसको लोन दे रहे हैं यहाँ पर, रिजर्व बैंक को, दैट मीन्स आरबीआई को। यहाँ पर जस्ट अपोजिट हो रहा है किसका, यहाँ पर रेपो रेट का। अब यहाँ पर लोन लेने वाला कौन है, आरबीआई। किससे लोन ले रहा है यहाँ पर, कमर्शियल बैंक से क्या ले रहा है यहाँ पर, लोन ले रहा है। तो हम लोग क्या देख रहे हैं कि भाई कमर्शियल बैंकों से यहाँ पर जब लोन ले रहा है तो ये भी कोई ना कोई एक कोलेट्रल किसके पास में रखेगा, कमर्शियल बैंकों के पास में रखेगा। और ये जो कोलेट्रल इनके पास में यहाँ पर रख रहा है उनको जो भी ड्यूरेशन होगा उस ड्यूरेशन ख़त्म होने के बाद में इसको वापस से क्या कर लेगा, कैश देकर ले लेगा। तो कहने का मतलब हम लोग क्या देख रहे हैं, जब कमर्शियल बैंक से ये उधार ले रहे हैं तो कुछ ना कुछ रेट ऑफ इंटरेस्ट भी कमर्शियल बैंकों को इनको यहाँ पर चुकाना पड़ेगा। तो इस रेट ऑफ इंटरेस्ट को हम लोग क्या बोल रहे हैं, रिवर्स रेपो रेट। क्या बोलते हैं हम लोग, रिवर्स रेपो रेट। तो दैट मीन्स आरबीआई को जब अपने अल्प आवश्यकता की पूर्ति के लिए कैश की ज़रूरत पड़ती है तो वो भी कमर्शियल बैंक तक क्या होते हैं, यहाँ पर पहुँचते हैं। और जिस रेट ऑफ इंटरेस्ट पर वो यहाँ पर लोन लेते हैं कमर्शियल बैंकों से, उस रेट ऑफ इंटरेस्ट को यहाँ पर बोला जाता है रिवर्स रेपो रेट। क्लियर है दोस्तों? तो ध्यान में रखिएगा क्या होगा, रिवर्स रेपो रेट। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या बोलता है आ, कि बैंक दर में वृद्धि सामान्यतः इस बात का संकेत करती है। देखो यहाँ पर किसकी बात की जा रही है, बैंक रेट की बात की जा रही है। तो अगर बैंक दर में वृद्धि सामान्यतः इस बात का संकेत है कि अगर बैंक रेट में अगर हम लोग यहाँ पर बढ़ोतरी यहाँ पर कर दे रहे हैं, दैट मीन्स आरबीआई चाहता है यहाँ पर कि टाइट मनी पॉलिसी वो ऑप्ट करे। जी हाँ, चीप मनी पॉलिसी हमने यहाँ पर पढ़ा था जब हम लोग सस्ते में लोन बांट रहे थे। Tight money policy that means हम लोग क्या देख रहे हैं, जब हम लोग लोन रेट को क्या कर दे, महंगा कर दे, मतलब रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या कर दे हम लोग यहाँ पर इंक्रीज कर दें। ठीक है दोस्तों, तो हम लोग क्या देख रहे हैं कि बैंक रेट अगर यहाँ पर बढ़ रहा है तो कहीं ना कहीं हम लोग क्या देख रहे हैं, आरबीआई चाहता है कि ज़्यादा से ज़्यादा मनी उसके पास में क्या हो, यहाँ पर पहुँचे। चलिए ऑप्शन देखते हैं। बाजार की आ, ब्याज की बाजार दर के गिरने की यहाँ पर क्या है, संभावना है, बिल्कुल भी गलत, क्योंकि हम लोग क्या देख रहे हैं, बैंक रेट बढ़ रहा है, that means rate of interest क्या होगा, इंक्रीज होगा। सेकंड, केंद्रीय बैंक अब वाणिज्यिक बैंकों को कर्जे नहीं दे रहे हैं, बिल्कुल भी ये कहना गलत होगा यहाँ पर कर्जा, बस रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या हुआ यहाँ पर इंक्रीज हुआ है। केंद्रीय बैंक सस्ती मुद्रा नीति का अनुसरण कर रहा है, बिल्कुल गलत। हम क्या देख रहे हैं यहाँ पर, ये महंगी मुद्रा नीति का यहाँ पर क्या कर रहा है, अनुसरण कर रहा है। तो केंद्रीय बैंक महंगी मुद्रा नीति का क्या कर रहा है यहाँ पर, अनुसरण कर रहा है। ये अपना क्या होगा यहाँ पर, करेक्ट आंसर होगा। तो चलिए अगले क्वेश्चन की ओर यहाँ पर आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर आरक्षण अनुपात और खुला बाजार कार्यवाही किसके यहाँ पर साधन है, तो ये इसको करेक्ट कर लीजिएगा। ठीक है, तो आरक्षित निधि अनुपात, ये जिसको हम लोग क्या बोल रहे हैं यहाँ पर C R R, that is cash reserve ratio, और खुला बाजार की कार्यवाही या ओपन मार्केट ऑपरेशन किसके साधन है, तो ये ऑलरेडी हम लोग यहाँ पर देखें कि ये मॉनेटरी पॉलिसी के क्वांटिटेटिव टूल के अंतर्गत में यहाँ पर आते हैं। तो ध्यान में रखिएगा ये किसका साधन है यहाँ पर, तो मुद्रा नीति के अंतर्गत में ही इसको यहाँ पर लिया जाता है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर यहाँ पर आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत में मुद्रा एवं साख का नियंत्रण यहाँ पर किया जाता है, तो किसके द्वारा किया जाता है दोस्तों, आरबीआई के द्वारा। बिल्कुल एकदम इजी क्वेश्चन है। तो भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा भारत में मुद्रा एवं साख के नियंत्रण का यहाँ पर कार्य किया जाता है। तो दैट मीन्स क्रेडिट कंट्रोल या लिक्विडिटी कंट्रोल करने का काम कौन करता है यहाँ पर, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया करती है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार है, जब भारतीय रिजर्व बैंक नकदी रिजर्व अनुपात में वृद्धि की घोषणा करता है, दैट मीन्स हम लोग क्या देख रहे हैं यहाँ पर, कैश रिजर्व रेशियो, किसकी बात की जा रही है यहाँ पर, कैश रिजर्व रेशियो में वृद्धि की घोषणा करता है। कौन घोषणा कर रहा है दोस्तों, आरबीआई क्या कर रहा है यहाँ पर, घोषणा कर रहा है कि सीआरआर में यहाँ पर क्या कर दो, यहाँ पर बढ़ोतरी कर दो। तो दैट मीन्स सीआरआर क्या होता है, मैंने आप लोगों को बताया था कि बैंकों को अपनी कुल मांग व सावधि जमा का एक भाग आरबीआई के पास में कैश के रूप में रखना क्या होता है, ज़रूरी होता है। और आरबीआई जो भी वहाँ पर पैसा रख रहे हैं उस पर कोई भी ब्याज बैंकों वालों को यहाँ पर नहीं देता। तो दैट मीन्स जितना ज़्यादा ये सीआरआर की वैल्यू होगी या सीआरआर का परसेंटेज जितना भी ज़्यादा होगा, ये रेशियो जितना ज़्यादा होगा, बैंकों को उतना ज़्यादा कैश किसके पास में यहाँ पर रखना पड़ेगा, आरबीआई के पास में रखना पड़ेगा। तो दैट मीन्स हम लोग क्या देख रहे हैं कि बैंकों के पास में यहाँ पर पैसे क्या होंगे, कम होंगे, तो उनकी लोन देने की शक्ति भी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो हम लोग क्या देख रहे हैं, जब आरबीआई सीआरआर में वृद्धि करने की घोषणा करता है तो इसका अर्थात क्या है, इसका मतलब क्या है, वाणिज्यिक बैंक के पास उधार देने के लिए कम मुद्रा होगी, क्योंकि ज़्यादा मुद्रा किन के पास जमा करना पड़ जा रहा है, उनको कैश के फॉर्म में आरबीआई के पास में जमा करना पड़ जा रहा है। और मैंने पहले ही बोला यहाँ पर कि आरबीआई उसमें भी कोई भी रेट ऑफ इंटरेस्ट चार्ज नहीं करेगी। दैट मीन्स कोई भी रेट यहाँ पर उनको या इंटरेस्ट यहाँ पर उनको पे नहीं करेगी। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर यहाँ पर आगे बढ़ते हैं। परिणात्मक साख नियंत्रण की विधि निम्नलिखित में कौन सी नहीं है? तो परिणात्मक साख नियंत्रण की अगर जब हम लोग यहाँ पर बात करते हैं, अगेन हम लोग यहाँ पर किसकी बात करते हैं, क्वांटिटेटिव मेथड की हम लोग यहाँ पर जब यहाँ पर बात करते हैं तो कौन इसके अंतर्गत में यहाँ पर शामिल नहीं आ पाता, इसकी बात हम लोग यहाँ पर करते हैं। तो हम लोग क्या देख रहे हैं, यहाँ पर किसकी बात कर दिया, बैंक रेट की बात कर दिया, यहाँ पर चार आरक्षित अनुपात की यहाँ पर क्या आ, कर दिया, यहाँ पर रिजर्व रेशियो की यहाँ पर क्या कर दिया, बात कर दिया, ओपन मार्केट, ठीक है, ऑपरेशन की यहाँ पर बात कर दिया, साख की राशनिंग या जिसको हम लोग क्या बोलते हैं यहाँ पर क्रेडिट राशनिंग। तो ध्यान में रखना दोस्तों, ये जो क्रेडिट राशनिंग है वो आरबीआई के क्वालिटेटिव टूल्स के अंतर्गत में आते हैं, या जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, आरबीआई के गुणात्मक। तो मैंने क्या बोला, जब आप लोग को वहाँ पे बताया था मैं क्वांटिटेटिव टूल के बारे में हम लोग चर्चा किए थे, जैसे मनी की क्वांटिटी क्या हो जाती है, चेंज हो जाती है। वैसे ही एक और टूल होता है जिसको हम लोग बोलते हैं यहाँ पर क्वालिटेटिव टूल। तो यहाँ दोस्तों हम क्या देख रहे हैं यहाँ पर कि मॉनेटरी पॉलिसी का एक और टूल जिसको हम लोग क्वालिटेटिव टूल या गुणात्मक उपाय बोल रहे हैं, ये वो उपाय होते हैं या आरबीआई के द्वारा अपनाए गए वो उपाय होते हैं जिसे मुद्रा की मात्रा या मनी, ठीक है, कम या ज़्यादा नहीं होती, परंतु कार्य करने का तरीका यहाँ पर क्या हो जाता है, यहाँ पर सुधरता है या गुणवत्ता पूर्वक होता है, जो अर्थव्यवस्था में काफ़ी क्या करता है, यहाँ पर मदद करता है। तो ध्यान में रखिएगा, साख की राशनिंग एक उसमें से ऐसा ही उपाय है जो कि ध्यान में रखना गुणात्मक उपाय के अंतर्गत में यहाँ पर आता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में कौन सा एक मौद्रिक नीति का उद्देश्य नहीं है? तो मौद्रिक नीति का यहाँ पर उद्देश्य की यहाँ पर यहाँ पर बात की जा रही है, तो इसमें से कौन यहाँ पर मौद्रिक नीति का उद्देश्य नहीं होगा? तो पहले हम लोग देखेंगे मूल्य स्थिरता। बिल्कुल भी हम लोग क्या देखते हैं यहाँ पर कि मूल्य स्थिरता भाई प्राइस को यहाँ पर स्टेबल किया जाए, ये मौद्रिक नीति का यहाँ पर उद्देश्य होता है। भी दूसरा हम लोग यहाँ पर देखते हैं कि आर्थिक स्थायित्व, भाई जब तक मार्केट स्टेबल नहीं रहेगा तब तक हम लोग क्या देख रहे हैं यहाँ पर कि गरीबी, बेरोजगारी या दूसरी टाइप की समस्याएं यहाँ पर इकोनॉमी में यहाँ पर हम लोग क्या देख रहे हैं आते जाएगी। तो कहने का मतलब हम लोग क्या देख रहे हैं कि अगर मार्केट इम्बैलेंस होता है मनी सप्लाई के कम या ज़्यादा होने से, तो भाई उसका नकारात्मक प्रभाव अपने को इकोनॉमी में यहाँ पर दिखाई पड़ता है। तो सीधी सी बात है, हम लोग क्या देख रहे हैं, आर्थिक स्थायित्व तो भी मौद्रिक नीति का एक यहाँ पर उद्देश्य है। जबकि हम लोग क्या देखते हैं, ऑप्शन सी जो है आय एवं परिसंपत्तियों का सामयिक वितरण, ये मौद्रिक नीति के अंतर्गत में यहाँ पर नहीं आता। जबकि हम लोग क्या देखते हैं कि विदेशी विनिमय दर को भी स्थिर करना एक मौद्रिक नीति का यहाँ पर उद्देश्य होता है, ताकि यहाँ पर हम लोग क्या देख रहे हैं, इंटरनेशनल ट्रेड या फिर हम लोग क्या देख रहे हैं, व्यापार व्यवसाय हमेशा उन्नत दशा पे यहाँ पर बनी रह सके। तो इस क्वेश्चन के अनुसार हम लोग क्या देख रहे हैं, पंद्रह नंबर पंद्रहवें क्वेश्चन के अनुसार हम लोग क्या देख रहे हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा एक मौद्रिक नीति का उद्देश्य नहीं है, तो कौन सा नहीं है, आय एवं परिसंपत्तियों का सामयिक वितरण इसका यहाँ पर उद्देश्य नहीं होता है। तो अगला क्वेश्चन है, भारतीय रिजर्व बैंक के ओपन मार्केट ऑपरेशन से क्या आशय है? तो खुले बाजार की क्रिया या ओपन मार्केट ऑपरेशन से क्या हम लोग यहाँ पर समझते हैं? तो खुले बाजार की क्रिया है जहाँ पर खुले बाजार में सिक्योरिटी की क्या की जाती है, गवर्नमेंट बॉन्ड एंड सिक्योरिटी की क्या की जाती है, यहाँ पर खरीदी बिक्री की जाती है। इस क्रिया को हम लोग क्या बोलते हैं, खुले बाजार की क्रिया, जो कि मॉनेटरी पॉलिसी का क्वांटिटेटिव टूल का ही एक क्या है यहाँ पर टूल है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर यहाँ पर आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित उपायों में से किसके परिणाम स्वरूप अर्थव्यवस्था में मुद्रा आपूर्ति में वृद्धि होगी? तो हम लोग क्या देख रहे हैं कि किनके परिणाम स्वरूप अर्थव्यवस्था में मुद्रा आपूर्ति में यहाँ पर मनी सप्लाई में यहाँ पर क्या होगी, वृद्धि होगी। तो देखते हैं, चलिए ऑप्शन में यहाँ पर जाते हैं कि कौन कौन सा ऐसा यहाँ पर उपाय है जिसमें मुद्रा हम लोग क्या देख रहे हैं, आपूर्ति में वृद्धि होगी। तो केंद्रीय बैंक द्वारा लोगों से सरकारी प्रतिभूतियों का यहाँ पर क्रय किया जाए। तो बिल्कुल अगर यहाँ पर हम लोग क्या देख रहे हैं, आरबीआई अगर लोगों से यहाँ पर बॉन्ड खरीदेगी तो आरबीआई कैश में पैसा चुकाएगी भी। तो जब कैश में पैसा चुकाएगी तो हम क्या देख रहे हैं यहाँ पर कि मनी सप्लाई भी क्या होगा, यहाँ पर इंक्रीज होगा। ठीक है, तो पहला ऑप्शन क्या होगा यहाँ पर करेक्ट होगा, लोगों द्वारा वाणिज्यिक बैंकों में जमा की गई करेंसी। तो हम लोग क्या देख रहे हैं यहाँ पर कि भाई अगर लोग यहाँ पर वाणिज्यिक बैंकों में करेंसी जमा करेंगे तो उसका कोई भी प्रभाव नहीं पड़ेगा, क्योंकि वो ऑलरेडी करेंसी कहाँ पर मौजूद है, मार्केट में मौजूद है। तीसरा हम लोग देख रहे हैं सरकार द्वारा केंद्रीय बैंकों से लिया गया ऋण। तो हम लोग क्या देख रहे हैं कि सरकार द्वारा केंद्रीय बैंक से लिया गया ऋण, अगर सरकार देखो यहाँ पर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से यहाँ पर लोन लेता है तो वो लोन क्यों ले रहा है? ताकि जनता की भलाई के लिए या जनता के विकासात्मक कार्यों के लिए वो उनके पास में पैसे क्या पड़ रहे थे, कम पड़ रहे थे। क्योंकि हम लोग क्या देखते हैं कि भारत में समस्याएँ ज़्यादा है और भारत सरकार का इनकम कम है और एक्सपेंडिचर या खर्च क्या है यहाँ पर ज़्यादा। तो जब खर्च ज़्यादा है और इनकम कम है तो सरकार को यहाँ पर अपने कार्यों को चलाने के लिए या डेवलपमेंट के कार्य रुके ना, इसके लिए यहाँ पर ऋण और या फिर और एक्स्ट्रा पैसे की ज़रूरत पड़ती है। और भाई भारत सरकार के लिए बैंकिंग रिलेटेड एक्टिविटी कौन करता है? आरबीआई। तो आरबीआई का ये दायित्व है कि भारत सरकार को यहाँ पर पैसे उधार लाकर वो आ, दे, ठीक है कि नहीं? तो कहने का मतलब सरकार द्वारा केंद्रीय बैंक से अगर कर्ज लिया जाएगा तो वो पैसा कहाँ पे आएगा? सरकार के माध्यम से, विभिन्न योजनाओं के माध्यम से जनता तक ही आएगा। तो कहने का मतलब ये ऑप्शन तीन भी क्या होगा यहाँ पर? करेक्ट होगा, ठीक है। चौथा देखते हैं, केंद्रीय बैंक द्वारा लोगों को सरकारी प्रतिभूति का विक्रय कर। तो केंद्रीय बैंक जब लोगों को सरकारी प्रतिभूति बेचेगा, ठीक है, तो जब लोग यहाँ पर प्रतिभूति खरीदेंगे तो कैश में पेमेंट करेंगे, तो दैट मीन्स मनी सप्लाई को क्या करेगा? कम कर देगा। तो कहने का मतलब हम लोग क्या देख रहे हैं कि ये चौथा ऑप्शन यहाँ पर मनी सप्लाई इंक्रीज करने का यहाँ पर एक उपाय नहीं हो सकता। तो हम क्या देख रहे हैं, एक और तीन ही क्या होगा यहाँ पर इसका उपाय होगा। तो कहने का मतलब ऑप्शन सी क्या होगा इसका यहाँ पर करेक्ट होगा। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर यहाँ पर आगे बढ़ते हैं। आज की क्लासेस में हमने यहाँ पर देखा कि कैसे आरबीआई यहाँ पर मॉनेटरी पॉलिसी के थ्रू मार्केट को यहाँ पर स्टेबल रखने की कोशिश यहाँ पर करता है। क्योंकि क्या देख रहे हैं कि मार्केट अगर स्टेबल रहेगा तो डिमांड सप्लाई चेन यहाँ पर बना रहेगा, भाई खरीदने के लिए लोगों के पास भी पैसे होंगे और बनाने के लिए सरकार के पास पे भी या कंपनी के मालिक के पास पे भी क्या होगा यहाँ पर पैसा होगा। तो दोनों पक्षों में से किसी एक के पक्ष के पास पे भी पैसा अगर ज़्यादा हो गया तो मार्केट में अनस्टेबिलिटी की कंडीशन यहाँ पर देखने के लिए मिलेगी और जिसका दुष्प्रभाव अपने को अर्थव्यवस्था में दिखाई पड़ेगा। तो अर्थव्यवस्था में रोजगार की एक अच्छी स्तर बनाए रखने के लिए, गरीबी कम करने के लिए और जो भी आर्थिक सामाजिक समस्या है उससे निजात पाने के लिए आरबीआई जो है अपने मॉनेटरी पॉलिसी के थ्रू इस मार्केट को स्टेबल रखने का क्या करता है, प्रयास करता है। तो उम्मीद है, आशा है आप लोगों को ये पूरा चैप्टर यहाँ पर बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। चलिए तो आज के लिए हम आपसे विदा लेते हैं, मिलते हैं अगले लेक्चर में जिस पे और भी कुछ यहाँ पर महत्वपूर्ण यहाँ पर प्रश्नों पे अगले क्षेत्र पे हम लोग अर्थव्यवस्था के चर्चा करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।